If you are new to our channel, please subscribe and hit the bell icon for receiving latest updates on exams, research positions and guidance videos. So let's start the video. इन्टे के तरप से और उसके साथ तुम्हारा जो रेस्पॉंस सीट है वो मैच करके तुम देख लिया होगा कि कितना मार्स तुम्हारा आ रहे है उसके उपर मैं एक पोल राखा था कि कितना तुम्हारा काट ओफ आ रहे है ओपीसल एंसर की ये साथ मैच करने के लिए 2020 में जो बहु का एक्जाम था ओ बहु खुद से कॉंड़क्ट करता था तो उस साल क्या होता था कि 120 कोसें रहता था पार कोसेन 3 marks और टुडाव 360 marks का एक्जाम होता था एन पार कोस्टें, राइट एन्शर करने के लिए, मिलता था, प्लास 3 माक्स एन नेगेटिव, मतलब, रॉंग करने से मिलता था, मायनास 1 इस साल से contact कर दाए है 2021 तो par question 120 marks का Train मतला 120 QC नहीं है इस साल भी लेकिन par question 3 marks को increase कर केहा nh। तो मैं डिस्कस करूःंगा कि कितना Üर्स नहीं हूँ है यह पर मैं जो डिसकस करूगा एक्सपेक्टेट काट ओफ यह मत सोच लेना कि यही एक्जाटली होगा इसके आज पास 10 मार्क्स प्लास माइनस 1020 हो सकता है क्योंकि NTA कॉंडक्ट कर रहे एंड बहुत सरा फैक्टर्स के उपर डिपेंड करता है जैसे कितना शुडेंट एक्जम दिया नेग बहुत सरा फैक्टर्स के उपर डिपेंड करता है तो इस वीडियो में मैं जो डिसकस कर रहा हूँ यह एक्सपेक्टेट काट ओफ है तो तुम एंड तक वीडियो को देखो एंड उसके बाद ही अनलिसिस करो एंड फ्रेंड के साथ भी वीडियो सिहार करना मैं यहां पर का पोल राखा था उसके उपर मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मैं कोसेन अभी तक नहीं मतलब कोसेन देखा था उसके साथ सुडेन कितना एंसर किया है वो मुझे बाता नहीं है लेकिन मैं जो पोल राखा था अगर वो सही हुआ तो यह का रेंज रहेगा 240 तो 250 के असप 155 to 170 and above इसके above ठीक है and PWD के लिए मैं यह पल नहीं लिखा तो PWD के लिए 140 प्लस जिसका हो जाएगा around मान सकते हो कि 480 में से मिल जाएगा यह जो cutoff marks है out of 480 marks ठीक है तो general के लिए around 250 EWS के लिए around 225 OBC के लिए around 210 SC के लिए around 180 190 HD के लिए around 150 to 160 यह हो गया chemistry के लिए काट-off physics के लिए इससे थोड़ा कम रहता है मतलब हार साल यह डिपेंड करता है question का pattern की उपर question का level की उपर lengthly of the question यह सारा factors को बडिपेंड करता है कितना students exam दे रहा है उसके उपर भी डिपेंड करता है तो chemistry के लिए यह है mathematics and physics के लिए इसके आसपसी रहेगा statistics के लिए भी same science subject का जो काट-off around आसपसी रहता है plus minus 1020 रहता है और यह जो काट-off में दिया यह expected काट-off है इसके आपड़ डिपेंड करके तुम सोच सकते हो कि तुमारा होगा की नहीं होगा ठीक है तो यह हो गया बहुत सब्सक्राइब के लिए बहुत सब्सक्राइब करोगे तो तुम्हें PMRF जो फेलोसिप मिलेगा PMRF के लिए भी डीटेल्ड वीडियो बनाया था वह भी देख सकते हो कि PMRF क्या होता है प्राइम मिनिस्टर रिसर्च फेलोसिप वहाँ पर एमांट जो मिलता है फेलोसिप के लिए मतलब जिनरल जो CSR से जो मिलता है उसका double मिलता है and contingency भी बहुत जाते मिलता है यह हो गए भी एचीप का काट-off analysis में जो पोल रखा तो उसके basis में तो एराउंड मान सकते हो 240 फ्लास जो है उस जेनरल स्टूइन्स के लिए एक सेप स्कोर है बीएचीव में admission लेने का अभी वेट करो बीएचीव का फाइनल रेजल्ट और स spiritual environment होता है यह पर admission लिए सकते हो so that's all so if you get any information from this video please hit the like button and please share this video with your friends that can help your friends also and give some important informations and updates also so thank you for watching see you in the next video